हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राघव पटेल। दोस्तों, भारतीय रिजर्व बैंक यानी आरबीआई ने देश के बैंकिंग सिस्टम में एक ज़रूरी बदलाव किया है, जिससे नौकरी करने वाले लोगों को बड़ा फ़ायदा होने वाला है। एक अगस्त से नेशनल ऑटोमेटेड क्लियरिंग हाउस यानी NACH की सुविधा हर दिन उपलब्ध होगी। पहले यह सुविधा सिर्फ बैंकों के वर्किंग डे यानी कार्य दिवस पर ही उपलब्ध रहती थी। हम जानेंगे क्या है NACH सुविधा। पहले हमारे बैंकिंग सिस्टम में इलेक्ट्रॉनिक क्लियरिंग सिस्टम यानी ECS का प्रयोग किया जाता था। नेशनल ऑटोमेटेड क्लियरिंग हाउस यानी NACH उसी का एक एडवांस वर्जन है। यह एक उन्नत किस्म की बैंकिंग फैसिलिटी है। इस सुविधा का लाभ लेकर कंपनियां और आम आदमी हर महीने ज़रूरी लेन देन को आसानी से करते हैं। NACH सर्विस को भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम यानी एनपीसीआई चलाता है। आरबीआई गवर्नर के अनुसार national automated clearing house DBT यानी डायरेक्ट बेनिफिशरी ट्रांसफ़र के एक लोकप्रिय प्रमुख माध्यम के रूप में उभरा है। इसमें लाभार्थियों को सब्सिडी के हस्तांतरण में बहुत मदद मिलती है। दोस्तों, क्या होता था, छुट्टी के दिन भी अब चेक है जो क्लियर हो जाएगा। अब हमें चेक देते समय इस बात का ध्यान रखना होगा, क्योंकि इस सुविधा के लागू होने से अब छुट्टी के दिन भी आपका चेक क्लियर हो जाएगा। अब ऐसे लोगों को बहुत ज़्यादा सावधान और सतर्क रहने की ज़रूरत है। ऐसा इसलिए क्योंकि अब शनिवार को जारी किया गया चेक रविवार के दिन भी क्लियर हो जाएगा। यानी आपको चेक क्लियरेंस के लिए हर महीने और हर समय आपके अकाउंट में बैलेंस रखना होगा। यदि CHEQUE BOUNCE होगा तो आपके ऊपर पेनाल्टी लग सकती है। पहले ग्राहक को छुट्टी के बाद क्या होता था, चेक क्लियर नहीं होता था, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। छुट्टी के दिन भी चेक क्लियर हो जाएगा। NACH सुविधा के 24 आवर उपलब्ध होने के और भी बहुत सारे फ़ायदे हैं। बैंक में छुट्टी होने पर खाते से जो ईएमआई की राशि है वह कट जाएगी। इस सुविधा के उपलब्ध होने से यदि बैंक में छुट्टी है और आपकी कोई ईएमआई है तो वह बैंक के खाते से कट सकती है। यदि आपका म्यूचुअल फंड की ईएमआई है, टेलीफोन का बिल है, तो सभी बिलों का भुगतान अब बैंक की छुट्टी के दिन भी हो जाएगा। छुट्टी के दिन आपकी जो SALARY है वह भी आएगी। क्या होता था मौजूदा समय में जो ज़्यादातर कंपनियां अपने जो वर्कर को SALARY देती थीं, तो पहले क्या होता था, यदि बैंक में छुट्टी है या फिर रविवार है तो आपके अकाउंट में SALARY नहीं आती थी। लेकिन अब इस सुविधा के उपलब्ध होने से छुट्टी के दिन भी आपके खाते में पैसे जमा हो जाएंगे। यानी कर्मचारियों के खाते में SALARY डालने के लिए नेशनल ऑटोमेटेड क्लियरिंग हाउस यानी NACH सुविधा का इस्तेमाल होगा। NACH के ज़रिए बल्क लेन देन किए जाते हैं। इसके ज़रिए SALARY होती है या शेयर जो शेयर धारकों की डिविडेंड होती है, ब्याज होता है, पेंशन ट्रांसफ़र जैसे बड़े बड़े भुगतान किए जाते हैं। इसके अतिरिक्त बिजली कनेक्शन व पानी के बिल का भुगतान भी नेशनल ऑटोमेटेड क्लियरिंग हाउस के द्वारा किया जाता है। आमतौर पर इसके ज़रिए बल्क पेमेंट की जाती है, यानी जो बहुत सारे लेन देन होते हैं और उन्हें एक साथ करना होता है तो इस सुविधा का लाभ लेकर किए जा सकते हैं। दोस्तों, आशा है आपको यह कानून की वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो से रिलेटेड आपका कोई क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। साथ ही दोस्तों, हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।